हेलो नमस्कार दोस्तो यस भी टेक्निकल प्यापका श्वाकत अंतर्वर किस्क मगा दोस्तो आज हम दीवार के उपर एटल्यन वार्बल लगळा रहे हैं तो अभी आप देख सकते हैं हम दिवार के उपर इटालने केसे लगने वाले हैं बेक साइड में फाइबर है पूरा नहीं निकालना चाहिए कट करके ऐसा बॉर्डर पटी रख लेना चाहिए ताकि इटालने मार्बल तूटने का बिल्कुल भी डर नहीं रहेगा और हम एमवाई के लेटिकरेट 73 प्लस 111 टाल एडेशिव एडेशिव यूज़ कर रहे हैं यह बहुत ही हेवी एडेशिव है और इटालने मार्बल भी हेवी है इसके लिए अपने को हेवी स्टोन के लिए हेवी एडेशिव यूज़ करना चाहिए लिफ्ट का दिवार है तो वैसे भी थोड़ वाइप्रेशन रहन वाला लिफ्ट का इसके लिए अपने को अच्छा ही केमिकल यूज करना चाहिए हमने दिवार के उपर को और स्टोन के बेक सैट में 6 mm ट्रेवल से लगा रहे हैं दिवार को और स्टोन को और अब यह सब काम होने के बाद में इसी वीडियो में देखने वाले हैं कि सब काम फिटिंग होने के बाद में इसका एलिवसन का रुख कैसे आएगा गेट के साइड में गुरू आएगा 10 mm का गुरू है बहुत इश्यांतर लुक आएगा जब काम होने के बाद में और हमने गुरू बनाने के लिए जो यह बड़ा पीस है उसका जड़ाई फाड के हमने बड़ा पट्टी लगा दिये था जोंट किया है पट्टी को ताकि वो गुरू बन जाए क्योंकि 10 mm पट्टी तो हम नहीं लागा सकते हैं क्योंकि टलन मार्मल टूड जाएगा इसके लिए हमने एक इंच का पट्टी बेक सैट में चिपका दिये थे जड़ाई कटिंग कर गे इसका स्टोन का थिकनेस कटिंग कर गे यह अब हमने दूसरा पीस लगा रहे हैं दिवार के उपर लिफ्ट का डोर लगने के बाद में एक तरफ कम प्लास्टर था एक तरफ ज्यादा प्लास्टर आ रहा था तो हमने इसको प्लास्टर कर वा लिया था कर आ है कि अभी आपको समझ में आ रहा रहेगा कि एक तरफ ज्जादा प्लास्टर किया हुआै कर भी uhm कि में ऐदे डहेश्व कम थीकनेस नहीं लगाना चाहिए ज्यादा थीकनेस संस्यां काम नहीं यह हो गया आपने दोनों साइड का पीस खड़ा दोस्तों अभी तक भी आपने हमारे चेनल येस्पी फ्लोरिंग टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करके रहे हम इस्टोन व्रक्षी समधिर बनाती रहते हैं यह यह आप देख सकते हैं दोन तरब का पीस खड़े हो गया है और 10 mm वैं 10 mm का ग्रू है अभी यह है उपर का पीस लगा रहे हैं तो यह सब्सक्राइब बाद में आपको किसल उपाएगा अभी आप देख सकते हैं गेट के तिनों तरफ गुरू आया है बहुती शांदर गुरू है और नवीन डीजाइन है 10 mm वैं 10 mm का ग्रू है और धार को सब तीनों तरफ पालिश किया हुआ है दन्यवाद दोस्तों अगर आपको मारा वीडियो यह है वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और आप मारको कोमेंट में जुरूर बताइए आपको कि आपको कितना अच्छा लगा दन्यवाद जैहिं जैवार्त बंदे मात्राम झाल